नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप राजपूत और आज की वीडियो में लेके आऊँ कुछ खास, तो शायद ये वीडियो भी आप लोगों को अच्छा लगेगा। अगर आपको ये वीडियो भी अच्छा लगता है तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों लोगों को शेयर कीजिएगा। मेरे पुराने दोस्त लोगों के लिए फिर से बोल रहा हूँ, आप लोग बहुत सारे कमेंट कर रहे थे, एक साल हो गया वीडियो अपलोड नहीं किया, बहुत सारे प्रॉब्लम थे, बट प्रॉब्लम बता के कोई फ़ायदा नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप लोग मेरे साथ जुड़े रहिए, मैं बहुत कुछ सिखाने का कोशिश करता हूँ, करूँगा भी आगे भी, जितना मेरे से हो सके, जितना मेरे को आता है। मेरे को हाल ही में एक नया project मिला है ROB का, ठीक है। आप शायद ये मैप में देख पा रहे हैं, ये जो लोकेशन है यहाँ पे एक ROB बन रहा है, ठीक है। जो रेलवे का गेट होता है ना, जहाँ से ट्रैफिक पास होता है, सब कुछ डिटेल में समझाऊंगा और अपने साइड में जो भी एक्टिविटी होता है ए टू जेड डिटेल में मैं समझाने का कोशिश करूँगा। और फ़िलहाल मैं आप लोगों को अभी ये वीडियो में दिखा देता हूँ कि मेरे पास जो कैड का ड्राइंग आया है वो गूगल मैप में मैं मैच करके देख लिया, प्रॉपर है, ठीक ठाक है। आपको दिख रहा होगा मेरा लोकेशन, ये जो लाइन जो बना रहा हूँ, ये जो ट्रैक जो अभी रेड कलर का जा रहा है, यहाँ पे हमारा ROB बन रहा है, ठीक है। और एग्जिस्टिंग जो रोड है वो ये वाला है, जो गेट है यहाँ पे एक, और दूसरा रोड के ऑपोजिट साइड में भी एक गेट है, ठीक है। तो ये गेट के लिए बहुत सारा ट्रैफिक को डिस्टर्बेंस होता है। हम लोग कोशिश करेंगे पूरी तरीके से इसको रेलवे वाले के साथ कोऑपरेट करके बिल्कुल सही तरीके से इसको बनाने का। और ये ब्लू कलर का जो मैंने अभी ये पेंट किया, ये हमारा अभी प्रपोज्ड ब्रिज है, ठीक है। अभी ये जो ब्लू कलर का जो पेंट मारा मैंने, इसी में हमारा ब्रिज बनेगा। और ये जो ब्लू वाला मारूँ, फिर से देख लीजिए, यही वाला हमारा ब्रिज बनेगा, ठीक है। अब आप देख सकते हैं रेलवे ट्रैक के ऊपर हम ये सेक्शन में जहाँ पे लाइन मारा हूँ, इधर ही हमारा मेन स्लैब रहेगा, ठीक है। अब दोनों गेट को हम उठा देंगे, ब्लॉक कर देंगे परमानेंटली। चलिए कैड में दिखा देता हूँ आपको, ये हमारा कैड का ड्राइंग, ठीक है। अब कैड का ड्राइंग में मैं आपको पियर लोकेशन दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये वन अपार्टमेंट वन है यहाँ पे, ठीक है। फिर उसके ठीक बाजू में P one, P two, P three, P four करके पूरा लास्ट तक दिया हुआ है। और यहाँ पे जो आपको दिख रहा होगा, प्रॉपर दिख रहा होगा ना, तो यहाँ पे पी फिफ्टीन और P sixteen, P fifteen pier number sixteen और पियर नंबर फिफ्टीन, ये सेक्शन में हमारा रेलवे ट्रैक है। इसके नीचे में जो अभी आपको मैं गूगल में दिखाया ना, मैप में, गूगल मैप में जो दिखाया। फिर से मैं आपको गूगल मैप में उसको वेरीफाई करा दूंगा कहाँ पे। और ये जो सर्कल अभी बनाया है यहाँ पे हमारा एग्जिस्टिंग गेट है, ठीक है। एग्जिस्टिंग गेट को हम परमानेंट ब्लॉक करेंगे और हम ब्रिज बनाएंगे वहाँ पे, ठीक है, ओवर ब्रिज। गेट को पहले बंद नहीं करेंगे, पहले ब्रिज बनाएंगे, उसके बाद ही। देखिए फिर से गूगल में आपको दिखा देता हूँ मैप में, अभी आपको प्रॉपर समझ में आ रहा होगा कि कहाँ पे हमारा ब्रिज बनना है और कैसे बनना है, ठीक है। इसको अगर आपको ऐसे प्रॉपर समझ में नहीं आ रहा होगा तो मैं वीडियो रिकॉर्डिंग करके भी आपको दिखा देता, आपको ज़्यादा समझ में आएगा, प्रॉपर समझ में आएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा पियर नंबर पंद्रह का और रेलवे ट्रैक का उस साइड में पंद्रह पियर नंबर सोलह का लेआउट दिया गया है, ठीक है। अब मैं प्रॉपर साइड पे ही हूँ, अभी आपको जो बता दिखा रहा हूँ ये एक्चुअल जहाँ पे हमारा पियर नंबर सोलह कास्ट होना का, होने का है। और ये जो रेलवे ट्रैक है ना, वहाँ पे एक आदमी खड़ा है, मैं आपको जूम करके बताने का कोशिश करूँगा। हमारा जो फाउंडेशन बनने का है यहाँ पे, उसका जो आउटर कॉर्नर है ना, वहाँ पे हम लोग पहले से लेआउट दे के रखे हैं, ठीक है। अब रेड कलर का जो पोल दिख रहा है ना एक, उधर ही हमारा सेंटर है, ठीक है। आपको दिख रहा होगा प्रॉपर रेड कलर का। और इसका दूसरा कॉर्नर भी आपको दिखाने का कोशिश करूँगा जूम करके, आपको दिख रहा होगा कि नहीं मेरे को नहीं पता चल रहा है, बट रेड कलर का वहाँ पे भी एक मार्किंग दिया गया है, ठीक है। ये हमारा पियर नंबर सोलह है, ठीक है। अब राइट साइड में जो गेट देख रहे हैं ना, जहाँ से ट्रैफिक जा रहा है, जहाँ पे पब्लिक जा रहा है बाइक वगैरह लेके, वो गेट को हमको क्लोज करना है, क्योंकि गाड़ी कंटिन्यू आता रहता है, हर हर मिनट में गाड़ी आता रहता है, हर पाँच मिनट में गाड़ी आता रहता है। माने ट्रेन का ही बात कर रहा हूँ मैं अभी। वहाँ पे हमको फ्लाईओवर बनाना है, ठीक है, ROB बनाना है। अब देख लीजिए मैं थोड़ा सा पास में आ गया हूँ यहाँ पे। ये गेट जो है, ये गेट को क्लोज़ करना है, ठीक है। और ये गेट को परमानेंट क्लोज कर देना है, ये गेट को भी परमानेंट क्लोज करना है। जो भी ट्रैफिक है वो हमारा ROB का ऊपर से जाएगा, ठीक है। अब देख सकते हैं अभी जो मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ से जो लेफ़्ट साइड वाला जो गली है, ये लेफ़्ट साइड वाला गली से जो ट्रैफिक आ रहा है, यानी वो साइड हमारा ए वन साइड हो गया, ठीक है। और बैक साइड जो है वो हमारा ए टू साइड है, ठीक है। गूगल मैप में जो आपको दिखाया, बिल्कुल मैं उसी तरह से आप लोगों को समझाने का कोशिश कर रहा हूँ। आप लोग मेरे साथ बने रहिए, मैं आप लोगों को प्रॉपर डिटेल में समझाने की कोशिश करूँगा कि एक project स्टार्टिंग में जो लेआउट दिया जाता है वो किस हिसाब से दिया जाता है, कैसे दिया जाता है। आप लोग को फिर भी थोड़ा बहुत समझ में आ गया और आगे कभी मैं कोशिश करूँगा कि कैसे डिटेल में एक project कंप्लीट होता है, ए टू जेड बिल्कुल समझाने की कोशिश करूँगा, ठीक है। अब देख लिए ये गेट बंद हो गया, अभी ट्रेन जाएगी। यहाँ से जाके हमारा पियर नंबर चौदह आएगा यहाँ पे, पी फोर्टीन। पी फोर्टीन का भी हमने यहाँ पे लेआउट देख रखा है, ठीक है। ये जो हमारा रेड कलर का वुडन खूंटी मारा हुआ है, यहाँ पे हमारा फाउंडेशन का आउटर फेस आ रहा है, ठीक है। और इसका ऑपोजिट कॉर्नर जो है वो हमारा जो स्लीपर्स रखा हुआ है उसके ठीक बाजू में ही है। आपको डिटेल में अभी दिख रहा होगा, ठीक है। ये मेरा सत्रह मीटर है, ये मेरा साढ़े पाँच मीटर है। सत्रह मीटर बाई साढ़े पाँच मीटर, अलग अलग पाइल कैप का अलग अलग डिजाइन है। तो पाइल कैप का ये लेआउट दिया गया है, इसी में हमारा सारा पाइलिंग आएगा, ठीक है। पाइलिंग का और पाइल कैप का भी डिटेल ड्राइंग के साथ में मैं दूसरा एक वीडियो बना दूंगा, उसमें आप लोग देख लीजिएगा कि कैसे क्या सब है, ठीक है। अब देख लीजिए हमारा आगे का जो भी लेआउट किया हुआ है, हमारा सर्वेयर टीम आया था वो लेआउट करके गया है, ठीक है। अभी रेलवे वालों से हम लोग इसको चेकिंग नहीं कराए हैं, रेलवे वाले कल आएंगे। आज संडे था तो आज वो लोग आके चेक नहीं कर पाए, तो कल वो लोग चेक करेंगे आके। शायद ये वीडियो एक दिन बाद में आ सकता है, मैं संडे बोल दिया इसीलिए बोल रहा हूँ, एक दिन बाद भी आ सकता है। यहाँ पे देख सकते हैं पियर नंबर चौदह, ये जो यहाँ पे बैठने का कुर्सी टाइप का बनाया हुआ है, यहाँ से तीन मीटर आगे दिया है, ठीक है। आपको अभी लगभग समझ में आ रहा होगा, पियर नंबर चौदह यहाँ से तीन मीटर आगे और वो हमारा पंद्रह, ठीक है। यहाँ पे एक छोटा सा पान का दुकान है, जो दुकान को हमको शिफ्ट करना होगा। यहाँ पे हमारा 800 एम एम पीछे जाने के बाद यहाँ पे हमारा आएगा पियर नंबर तेरह, ठीक है। फ़िलहाल हमारे पास जो डिज़ाइन है उसमें 31 मीटर का स्पैन है। अगर कोई भी चेंजेस आता है रेलवे वाले की तरफ से, अगर वो लोग कुछ भी डिज़ाइन में चेंज करते हैं तो हमारा स्पैन लेंथ बढ़ भी सकता है। अभी आपको मैं दिखा सकता हूँ, यहाँ पे जो जंक्शन पॉइंट है जिसको टी पॉइंट बोलते हैं, वहाँ पे पियर नंबर बारह आ रहा है, बिल्कुल रोड के सेंटर में आ रहा है। आपको मैं थोड़ा सा दूर से दिखाने का कोशिश करूँगा। अभी आप देख सकते हैं हमारा पियर नंबर बारह, ट्वेल्व नंबर जो पियर आएगा वो हमारा बिल्कुल टी पॉइंट पे आएगा, ठीक है।
यहाँ पे हमने देख सकते हैं लेआउट करके रखा है हमारा पियर नंबर 11 के लिए। यहाँ से डेढ़ मीटर राइट साइड में जाएगा, ठीक है। वैसे आगे में हमारा ए वन के तरफ भी कंटिन्यू ऐसे लेआउट किया गया है। आपको समझाने के लिए एक फ्रेश साइड में समझाने के लिए स्टार्टिंग का डिटेल वीडियो यही है। और यहाँ पे हमने ट्रिंच किया है, यानी मैनुअली एक्सकेवेशन करके देख लिए हैं कि यहाँ पे आजू बाजू में कोई भी केबल वगैरह है या नहीं है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.